Hello friend, welcome back to my video. आज के इस वीडियो में हम लोग gk के, ठीक है, सॉरी gk के इम्पोर्टेंट 25 प्रश्न करने वाले हैं। ठीक है, ये स्टैटिक gk के प्रश्न होंगे। ठीक है, और ये आपके आने वाले exam NTPC, SSC MTS, GD, group D, ठीक है, RPF के एग्जाम, ALP, technician, ठीक है, ग्रुप डी NTPC में याद रखिएगा दोनों लेवल के लिए, UG के लिए भी और ग्रेजुएट्स के लिए भी। ठीक है, इन सभी के लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे। ठीक है, तो जो हम लोग 25 प्रश्न करेंगे ये आपके सभी एग्जामों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। और बात यह है कि ये सारे प्रश्न जो है क्यूज फॉर्मेट में होंगे, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट रहे कि वीडियो को पूरा देखिएगा और सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट भी हैं, वीडियो पूरा देखिए और जो भी आपके जितने प्रश्न सही होते हैं उन्हें कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पहला प्रश्न देखिए, पहला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गोडावन, ठीक है, गोडावन यानी कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का घर है। आपके पास चार ऑप्शन है, जल्दी से जवाब दीजिए कौन सा सही होगा। सवाल क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है गोडावन यानी कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का घर है, जल्दी से बताइए। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, राजस्थान। ठीक है, ये क्या है, राजकीय पक्षी है राजस्थान का। ठीक है, क्या है, राजकीय पक्षी है। ओके, इसके साथ साथ कुछ और ध्यान रखिएगा आप लोग। यूपी का क्या है, यूपी का है सारस क्रेन। सारस क्रेन जो है यूपी का राजकीय पक्षी है। ठीक है, बिहार की बात की जाए, बिहार का भी कभी कभी पूछ देता है, याद रखिएगा घरेलू गौरैया। ठीक है, ओके, और अंडमान एंड निकोबार का पूछ देगा तो इसका है वुड पिजन। ठीक है, ध्यान देना है आपको।
आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है क्या है, देखिए ध्यान दीजिए कि ब्रह्म कमल किस राज्य का राजकीय पुष्प है। सवाल क्या है आपके पास, दूसरा नंबर सवाल है, जो ब्रह्म कमल है किस राज्य का राजकीय फूल है? जल्दी से जवाब दीजिए। सवाल देखिए कि बिहार ब्रह्म कमल जो है किस राज्य का राजकीय फूल है या पुष्प है? सही जवाब होगा उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर डी सही है। ठीक है, रिलेटेड प्रश्नों की बात की जाए तो प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि त्रिपुरा का राजकीय पुष्प या राजकीय फूल क्या है? तो याद रखना है आपको नागकेसर। ठीक है, साथ में बात की जाए यूपी की तो यूपी का पलास है, झारखंड का भी पलास ही है, याद रखिएगा यूपी का और झारखंड का। ठीक है, साथ में बात की जाए बिहार का तो बिहार का क्या है, बिहार में एक फूल होता है जिसका नाम है कचनार। ठीक है, वो होता है बिहार का फूल। और राजस्थान की बात की जाए तो यहाँ पे एक फूल होता है जिसका नाम होता है रोहिड़ा। ठीक है, रोहिड़ा, ये यहाँ का राजकीय फूल है। ठीक है, भारत का फूल तो सबको पता होना चाहिए, भारत का फूल क्या है, कमल। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस सवाल का सही जवाब होगा, याद रखना है आपको। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल देखिए, रानीखेत हिल स्टेशन भारत के किस राज्य में स्थित है? रानीखेत हिल स्टेशन जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? सवाल नंबर 3 है, याद रखिए, और इसको जल्दी से जवाब दीजिए। सवाल नंबर 3 देखिए जल्दी से और उसका जवाब दीजिए कमेंट सेक्शन में। रानीखेत हिल स्टेशन भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? सही जवाब होगा रानीखेत जो हिल स्टेशन है वो भारत के उत्तराखंड में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। और भी हिल स्टेशन है जो उत्तराखंड में स्थित हैं, जैसे कि बात की जाए मसूरी, सॉरी कौन कौन से हैं, मसूरी, नैनीताल, ठीक है, और बात की जाए धनौल्टी, ठीक है, सिक्किम में कौन कौन सा है? तो यहाँ पे गंगटोक है, यहाँ का फेमस टूरिस्ट प्लेस है गंगटोक। साथ में बात की जाए तो अरितार एक जगह है, वो भी घूमने लायक अच्छा जगह है। ठीक है, हिमाचल प्रदेश की बात की जाए तो हिमाचल प्रदेश में बहुत सारे हैं, शिमला है, मनाली है, ठीक है, धर्मशाला है, ठीक है, और भी बहुत सारे हैं। केरल में बात की जाए तो केरल में मन्नार है, मुन्नार जिसे कहा जाता है, ठीक है, और पोनमुड़ी है, ये भी अच्छा जगह घूमने लायक। ठीक है, तो कितने सारे बता दिए आपको, सिक्किम, हिमाचल, केरल, उत्तराखंड। ठीक है, इसका सही जवाब होगा उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। अगला सवाल देखिए, गोवा भारत का 25वां राज्य कब बना था? गोवा राज्य की स्थापना कब हुई थी, जल्दी से बताइए। देखिए, गोवा राज्य की स्थापना हुई थी 30 मई 1987 को, ऑप्शन नंबर सी होगा। ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है जो कि बार बार पूछा जाता है कि किस संशोधन के तहत गोवा को अलग राज्य का दर्जा दिया गया था, तो याद रखिएगा 56th amendment था, 56वां संशोधन था। ठीक है, 56वें संशोधन से गोवा को एक राज्य का दर्जा दिया गया था। यहाँ पे एक सवाल कभी कभी पूछा जाता है जो कि लेटेस्ट में हुआ, तेलंगाना, तेलंगाना राज्य कब बना? ठीक है, ये पूछता है तो याद रखिएगा ये बना था 2 जून 2014 को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, बहुत फेमस क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय शहर अपने संतरे के लिए प्रसिद्ध है? किस शहर के संतरे जो है फेमस है? चार ऑप्शन है, जल्दी से जवाब दीजिए, कौन सा शहर अपने संतरों के लिए फेमस है?
देखिए बात हो रही संतरा का तो जवाब होगा नागपुर। इसके साथ साथ कुछ और भी याद रखिएगा। सेब के लिए हिमाचल प्रदेश, ठीक है। ग्रेप्स के लिए नासिक, ठीक है। लीची के लिए मुजफ्फरपुर, ठीक है। बनाना के लिए जलगांव, ठीक है। चीकू मिलता है अमल साद नाम के जगह पर जो कि गुजरात में है। अंजीर की बात की जाए, अंजीर के लिए पुणे फेमस है, ठीक है। बेर के लिए हिमाचल प्रदेश, ठीक है। अमरूद, अमरूद की बात की जाए, अमरूद के लिए ये कहाँ का फेमस है? ये है इलाहाबाद का। तो हम लोग मल्टीपल क्वेश्चन किए हैं। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, नागपुर। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, खंबा थोबी खालिस्तान के प्रदर्शन कला का एक महत्वपूर्ण रूप है। सवाल नंबर 6 क्या पूछा गया आपसे? खंबा थोबी जो है किस राज्य की प्रदर्शन कला का एक महत्वपूर्ण रूप है? जल्दी से जवाब दीजिए। तो खंबा थोबी की बात की जाए तो खंबा थोबी कहाँ का है? यह है मणिपुर का। मणिपुर के और नृत्यों की बात की जाए, और भी सारे डांस हैं जो फेमस हैं। तो पहला नाम आता है मणिपुरी का, मणिपुर का तो मणिपुरी एक नृत्य यहाँ का फेमस है। उसके बाद बात की जाए तो नूपा, पुंग, चोलम, ढोल, मणिपुरी रासलीला।
ठीक है, ये सब जो भी है मणिपुर के फेमस नृत्य हैं। और इसका सवाल का जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मणिपुर। खम्बा थोबी कहाँ का है? मणिपुर का है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल देखिए, राजस्थान में खालिस्तान का निर्माण 9 ग्रहों की थीम पर आधारित है। किस जगह का निर्माण जो है नीचे दिए गए चीज़ों में से उनका निर्माण जो है 9 ग्रहों की थीम पर किया गया है? जल्दी से बताइए। इसका सही जवाब होगा जवाहर कला केंद्र, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, जो कि राजस्थान में है। अगला सवाल देखिए, एशिया का सबसे बड़ा Indira Gandhi memorial tulip garden किस राज्य में स्थित है? कौन सा गार्डन नाम है? Indira Gandhi memorial tulip garden किस शहर में स्थित है? सवाल नंबर 8 है, क्वेश्चन नंबर 8 है, जल्दी से जवाब दीजिए। तो सही जवाब होगा श्रीनगर, जो ये कहाँ पड़ता है? जम्मू एंड कश्मीर का कैपिटल है। बात की जाए यह किस झील के किनारे है, तो ये डल झील के किनारे है, ठीक है। और किस पर्वत रेंज के पास है, बात की जाए पर्वतमाला के पास, तो जबरवन, क्या नाम है? जबरवन, ठीक है, उर्दू का वर्ड है जबरवन, वहाँ पे है। यहाँ पर एक और झील मिलता है श्रीनगर में जिसका नाम है वुलर झील, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल देखिए और इसको जल्दी से जवाब दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा शहर भारत में महलों का शहर के रूप में जाना जाता है? सवाल नंबर 9 है आपका स्क्रीन पर, जल्दी से जवाब दीजिए। कौन सा शहर जो महलों का शहर कहा जाता है किसे? जल्दी से जवाब दीजिए। तो सही जवाब होगा कोलकाता, ऑप्शन नंबर सी है सही जवाब, ऑप्शन नंबर सी। लखनऊ क्या है? नवाबों का शहर। किसका है? नवाबों का शहर, ठीक है। और जयपुर क्या है? गुलाबी शहर, पिंक सिटी, गुलाबी शहर।
ओके, आगे बढ़ते हैं अगला सवाल की तरफ। अगला सवाल है, महाराष्ट्र और गुजरात राज्य की स्थापना खालिस्तान में हुई थी। महाराष्ट्र और गुजरात राज्य की स्थापना किस वर्ष की गई थी, जल्दी से बताइए। तो सही जवाब होगा 1960। 1960 में स्थापना की गई थी। कुछ और राज्यों की बात की जाए तो पहला है आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी 1953 को। अरुणाचल प्रदेश की बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई थी 1987 को। बिहार की बात की जाए 1950, ठीक है, मॉडर्न बिहार की बात हो रही है। गोवा के बारे में भी बताया गया। हरियाणा 1966, ठीक है। पंजाब 1947, ठीक है। और कुछ बात की जाए तो झारखंड, साथ में उत्तराखंड, ठीक है, ये दोनों की स्थापना हुई थी 2000 में। और सबसे नया राज्य कौन सा है? तेलंगाना, न्यूएस्ट राज्य है अपने यहाँ का, जिसकी स्थापना हुई 2014 में, ठीक है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, गुजरात और महाराष्ट्र की स्थापना हुई थी 1960 में। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, खालिस्तान को मोतियों का शहर कहा जाता है। किस शहर को मोतियों का शहर कहा जाता है? क्वेश्चन सवाल नंबर 11 आपके पास, किस शहर को मोतियों का शहर कहा जाता है, जल्दी से बताइए। तो इसका सही जवाब होगा हैदराबाद, ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। एशिया की सबसे बड़ा बस टर्मिनल कौन सा है? बस टर्मिनस कौन सा है? एशिया का सबसे बड़ा की बात हो रही है, सवाल नंबर 11 है, जल्दी से बताइए कौन सा होगा।
तो एशिया का सबसे बड़ा की बात की जाए तो चेन्नई मुफस्सिल बस टर्मिनस चेन्नई, ठीक है, ये एशिया का सबसे बड़ा है। देखिए अब बात हो रही है विश्व का सबसे बड़ा, तो विश्व का सबसे बड़ा bus stand, bus terminus, sorry हाँ बस स्टेशन कौन सा है विश्व का सबसे बड़ा बस स्टेशन? तो ये है प्रेस्टन में। कहाँ पे है? प्रेस्टन, जो कि कहाँ पड़ता है? लंकाशायर, ठीक है, इंग्लैंड में। और बस डिपो की बात करेगा सबसे बड़ा विश्व का, तो यह कहाँ है? यह है दिल्ली में, मिलेनियम पार्क बस डिपो, ठीक है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, ऑप्शन नंबर ए जो है सही जवाब, इस सवाल का सही जवाब है। विश्व के सबसे बड़े बस स्टेशन के बात करें याद रखना है प्रेस्टन बस स्टेशन लंकाशायर, जो कि इंग्लैंड में है। और सबसे बड़े विश्व के बस सबसे बड़ा डिपो बस डिपो की बात करें तो मिलेनियम पार्क बस डिपो दिल्ली में है ये, ठीक है। चलिए अगला सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है, किस भारतीय राज्य ने मलखंभ को अपना राज्य खेल घोषित किया है? मलखंभ यानी कि पहलवानी से जुड़ा हुआ खेल है, किसने घोषित किया है अपना राज्य खेल? जल्दी से बताइए। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1, मध्य प्रदेश, 2013 में किया गया है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य 1972 तक नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के रूप में जाना जाता था? क्या जाना जाता था? NEFA, ठीक है। किस राज्य को NEFA north east frontier agency के रूप में जाना जाता था? जल्दी से बताइए, इन चारों राज्यों में कौन सा राज्य था वो? तो सही जवाब जो होगा वो होगा Arunachal Pradesh, option number C। इसका बाद में नाम नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी से चेंज करके अरुणाचल प्रदेश कर दिया गया। क्या कर दिया गया? अरुणाचल प्रदेश।
ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, सॉरी, भारत में केंद्रीय एगमार्क प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? ठीक है, जल्दी से बताइए। भारत में जो एगमार्क प्रयोगशाला है, केंद्रीय एगमार्क प्रयोगशाला कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही जवाब होगा नागपुर। देखिए, एगमार्क जो होता है वो एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट का, ठीक है, कृषि उत्पाद का गुणवत्ता को दर्शाता है। एगमार्क जो है कृषि उत्पाद का गुणवत्ता दर्शाता है, गुणवत्ता को डिनोट करता है, जो कि कहाँ है? नागपुर में है इसका प्रयोगशाला। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। खालिस्तान को कश्मीर के केसर शहर के रूप में जाना जाता है। केसर शहर के रूप में किस कश्मीर के किस शहर को जाना जाता है? जल्दी से बताइए। सवाल है स्क्रीन पे आपका 16 नंबर सवाल है कि किस शहर को कश्मीर का केसर शहर कहा जाता है? सही जवाब बताता हूँ, होगा option number C, Pampore. Pampore को क्या कहा जाता है? केसर शहर। इसके साथ कुछ और नाम याद रख लीजिए, डायमंड सिटी, डायमंड शहर। डायमंड शहर कौन सा है? यह है सूरत। गुलाबी शहर तो पता ही होगा। लेदर शहर, लेदर सिटी, लेदर सिटी कौन सा है? यह है कानपुर। ठीक है, बात की जाए पिंक सिटी की, फिर से लिख दे रहा हूँ जयपुर। तो कुछ और भी सवाल हो गए आपके लिए, 1 2 3 सवाल इधर हो गए। पंपोर को क्या कहा जाता है? केसर शहर कहा जाता है कश्मीर का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। गठिया, जोड़ों के दर्द और पैर की बीमारी से पीड़ित हाथियों के लिए हाइड्रोथेरेपी उपचार केंद्र यानी कि जल क्लिनिक कहाँ स्थित है? किसके लिए? हाथियों के लिए है हाइड्रोथेरेपी उपचार केंद्र। ये कहाँ पर बनाया गया है जो कि जल क्लिनिक भी है? ठीक है, जल्दी से बताइए।
तो इसका सही जवाब होगा मथुरा, उत्तर प्रदेश में। ठीक है, हाँ, एक सवाल का जवाब दीजिए आप। राष्ट्रीय हाथी दिवस, क्या? राष्ट्रीय हाथी दिवस कब मनाया जाता है? कमेंट सेक्शन में बताइए, कमेंट करिए राष्ट्रीय हाथी दिवस कब मनाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल देखिए, किस शहर को लोकप्रिय रूप से एशिया का डेट्रॉइट और भारत की ऑटोमोबाइल राजधानी कहा जाता है? क्या है? भारत की ऑटोमोबाइल राजधानी है और एशिया का डेट्रॉइट कहा जाता है। जल्दी से बताइए किस शहर को कहा जाता है? तो सही जवाब होगा चेन्नई। चेन्नई को भारत की ऑटोमोबाइल राजधानी या फिर एशिया का डेट्रॉइट कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर लगभग देश का 60% ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चर किया जाता है या फिर एक्सपोर्ट करने के लिए बनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, भारत का एकमात्र राज्य है जहां संगाई हिरण पाया जाता है। भारत किस राज्य में संगाई हिरण पाया जाता है? यह सवाल है, सवाल नंबर 19 है। जल्दी से जवाब दीजिए, इन चारों में से कौन से जगह पर संगाई हिरण पाया जाता है? सिर्फ और सिर्फ उसी जगह पर पाया जाता है। ठीक है, जल्दी से जवाब दीजिए। तो इसका सही जवाब होगा मणिपुर, ऑप्शन नंबर डी। कौन सा सही जवाब होगा? Option number D, Manipur. Manipur में कहाँ पे पाया जाता है? तो पहले तो एक चीज़ याद रखें कि इस जो संगाई हिरण है वो मणिपुर का राजकीय पक्षी है, सॉरी राजकीय पशु है। क्या है? राजकीय पशु है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। बात की जाए कि ये कहाँ पाया जाता है, तो ये पाया जाता है केबुल लामजाओ पार्क में। कहाँ? केबुल लामजाओ नेशनल पार्क या राष्ट्रीय उद्यान कहिए, राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। ठीक है, केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान या फिर कह लीजिए कि लोकटक झील, लोकटक झील, ठीक है, में पाया जाता है ये संगाई हिरण। और ये एक लुप्तप्राय उप प्रजाति है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए 20 नंबर। उस राज्य का नाम बताइए जहां सियांग नदी पर भारत के सबसे लंबे 300 metre single lane steel cable suspension bridge का उद्घाटन किया गया था। क्या है? Single lane steel cable suspension bridge का उद्घाटन किया गया जो कि सियांग नदी पर है भारत में। वो किस राज्य में स्थित है? जल्दी से बताइए। देखिए ये स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। ऑप्शन नंबर 1 सही होगा। और इस ब्रिज का नाम बता दूं आपको, ब्योरोंग। क्या नाम है? ब्यूरुंग ब्रिज। ठीक है, जो कि सियांग नदी पर है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। अगला सवाल है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत का उच्चतम ग्रेफाइट भंडार है? जल्दी से जवाब दीजिए इसका। 21 नंबर सवाल है, किस राज्य में भारत का उच्चतम ग्रेफाइट भंडार है? ठीक है, भारतीय जूलॉजिकल सर्वेक्षण के अनुसार भारत के किस राज्य में उच्चतम ग्रेफाइट भंडार मिला है? जल्दी से जवाब दीजिए। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर 1 अरुणाचल प्रदेश। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। हेरिटेज टाउन ओरछा को यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में शामिल किया गया है। यह शहर जो है किस राज्य में स्थित है? कौन सा जगह है? हेरिटेज टाउन ओरछा, ठीक है, को विश्व धरोहर में शामिल किया गया यूनेस्को का। ठीक है, ये अस्थायी सूची है, कोई दिक्कत नहीं है, पर यह शहर जो है किस राज्य में है जल्दी से बताना है आपको। ठीक है, सवाल नंबर 22 है, कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए, वीडियो बहुत लंबा हो चुका है ऑलरेडी।
तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मध्य प्रदेश। ठीक है, ये जो है ये है बेतवा नदी के किनारे। किस नदी के किनारे है? बेतवा नदी के किनारे है, बेतवा नदी के किनारे है। बात की जाए मध्य प्रदेश में तो मध्य प्रदेश में और भी जगह हैं घूमने लायक, जैसे कि सांची स्तूप, सांची स्तूप, ठीक है, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, ठीक है। और बात की जाए तो खजुराहो बहुत फेमस है, खजुराहो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक गैरिसन शहर है? गैरिसन का मतलब होता है सैनिकों का अड्डा, ठीक है। तो कौन सा शहर है जो सैनिकों का अड्डा है, सैनिकों का घर है? सवाल नंबर 23 है, जल्दी से बताइए। इसका सवाल जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, जालंधर। ठीक है, जालंधर जो है एक छावनी शहर है, गैरिसन शहर है, छावनी, ठीक है। तो इसके अलावा बात की जाए तो फेमस फेमस छावनी है अंबाला, ठीक है, बबीना, कहाँ पड़ता है बबीना? उत्तर प्रदेश में। अंबाला की बात की जाए तो अंबाला पड़ता है हरियाणा में, ठीक है। इसके अलावा बात की जाए तो रामगढ़, ये भी एक छावनी है जो ये कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है झारखंड में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, किस शहर को पूर्व का वेनिस कहा जाता है जहां सिटी पैलेस स्थित है? पूर्व का वेनिस भी कहा जाता है और सिटी पैलेस भी स्थित है, किस जगह को कहा जाता है? सवाल नंबर 24 है, सवाल नंबर 24 है, क्वेश्चन नंबर 24 है कि किस शहर को पूर्व का वेनिस कहा जाता है जहां सिटी पैलेस स्थित है? जल्दी से जवाब दीजिए, सवाल नंबर 24 है। चलिए, तो इसका सही जवाब होगा पूर्व का वेनिस कहा जाता है और सिटी पैलेस है ऑप्शन नंबर डी, उदयपुर। इसकी स्थापना किसने की थी? महाराणा उदय सिंह ने। किसने की थी? महाराणा उदय सिंह। कब हुई थी इसकी स्थापना? याद रखिएगा 1559 में। और उदयपुर को और क्या कहा जाता है? झीलों का शहर, क्योंकि यहाँ पर 5 झीलें पाई जाती है, यहाँ से 5 झीलें बहती हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखिए। सवाल है कि निम्नलिखित में से किस शहर में जंतर मंतर नहीं बोला गया है, नहीं है। ध्यान देना है आपको, किस शहर में जंतर मंतर नहीं है, ठीक है, नहीं बोला गया है। जल्दी से बताइए किस शहर में जंतर मंतर नहीं है। तो याद रखिएगा जंतर मंतर किस शहर में नहीं है, तो ये नागपुर में नहीं है। बात की जाए जंतर मंतर की, तो ये किसने बनवाया था? ये बनवाया गया है सवाई जय सिंह द्वितीय के द्वारा, सेकंड के द्वारा। ठीक है, ये जयपुर के महाराज थे, इन्होंने कुल 5 जगहों पर बनवाया था। ठीक है, कुल कितना जगह पर? 5 जगहों पर इसको बनवाया जंतर मंतर को, जिसमें पहला है न्यू दिल्ली, ठीक है, दूसरा कौन सा है? यह है जयपुर, फेमस है। तीसरा है उज्जैन, चौथा है मथुरा और पांचवा है वाराणसी। ठीक है, ये 5 जगहों पर सवाई जयसिंह के द्वारा बनवाया गया था जंतर मंतर। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना था फ्रेंड। हम लोगों ने लगभग अच्छे खासे प्रश्न कर चुके हैं और वीडियो भी अच्छा लंबा हो गया है। लगभग हम लोगों ने 25 प्रश्न किए हैं, ठीक है, जो कि स्टैटिक gk के थे और इम्पोर्टेंट प्रश्न थे, ठीक है, आपके सभी एग्जामों के लिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा इसी टाइप के और भी वीडियो के लिए। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो जय हिंद, अपना ख्याल रखिएगा and finally thanks for watching.